हेलो फ्रेंड्स तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे अपने एक सुपर डुपर इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, जिसका नाम है स्टूडेंट t test. तो ये हमारा एक ऐसा टॉपिक है जो एग्जाम में अगर आप देखोगे तो 100 में से निन्यानवे बार आपको क्वेश्चन पेपर में देखने को मिल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, तो जो हमारा स्टूडेंट t test है ये मोस्टली टाइम तो वैसे आपका टेन मार्क्स में आता है और इस पर एक न्यूमेरिकल भी आता है मोस्टली टाइम, या फिर अगर कुछ भी नहीं आएगा ना तो फाइव या सेवन मार्क्स में तो आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा। तो ये इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो इसीलिए इस वीडियो को आप बहुत ही ज़्यादा ध्यान से और अच्छे से देखना और कंप्लीट देखना, क्योंकि ये वीडियो आपकी होने वाली है बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, क्योंकि ये वीडियो आपको लगभग मिनिमम जो है दस नंबर तो दिलाने ही वाली है, कुछ ना कुछ तो इसमें से आएगा ही जरूर। बाकी ये वीडियो आपको लेंदी लग रही होगी, उसका रीजन मैं अभी आपको बता दूं। देखो ये जो हमारे स्टूडेंट t test है, इसमें तीन पार्ट्स हमारे आते हैं। एक सैंपल जो हमारा बिल्कुल नॉर्मल है, सिंपल वाला है, एक हमारे यहाँ पे आता है pooled या unpaired वाला, और एक हमारा आता है पेयर्ड वाला। तो अभी बता दूं कि मोस्टली टाइम जो एग्जाम में हमारा आता है वो बिल्कुल सिंपल आता है, उसी के बारे में सारी डिटेल्स आपको पहले पता लग जाएंगी। उसके बाद जो हमारा pooled, unpaired और पेयर्ड आता है, इसको मैंने कवर किया है क्योंकि सिलेबस में दिया है, लेकिन मोस्टली टाइम ये नहीं आते हैं, हमारा सिंपल वाला ही आता है। तो इसको आप ध्यान से देख लेना जरूर जरूर। अगर आपको वीडियो लेंदी लग रही हो तो केवल इतना पार्ट ही आप देख लेना, टाइम स्टैम्प मैं यहाँ पर आपको दे दूंगा। तो बस आज की वीडियो में आपको सिंपल सिर्फ और सिर्फ स्टूडेंट t test मिलेगा। जो हमारी नेक्स्ट वीडियो होंगी उसमें आपको एनोवा और लीड सिग्मा दोनों को हम एक साथ कवर कर देंगे, ठीक है। तो ये वाला ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एनोवा भी बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर दोनों में कंपेयर किया जाए तो t test ज़्यादा बार आता है, एनोवा भी वैसे आता ही आता है। तो चलो t test को यहाँ समझते हैं। तो पहले समझते हैं कि एक्चुअल में ये स्टूडेंट t test हमारा है तो है क्या। तो देखो अगर सिंपल मैं आपको बताऊँ तो इससे जो हमारी प्रीवियस वीडियो थी हाइपोथेसिस वाली, देखो अगर मैं अभी आपने वो नहीं देखी हो ताकि जरूर देख लेना, क्योंकि उससे कनेक्टेड बहुत सारा मामला इस वाली वीडियो में आने वाला है। तो हाइपोथेसिस के बारे में हमने सिंपल इतना देखा था कि ये होती है हमारी एक अजम्पशन। अजम्पशन मतलब क्या है कि कोई भी काम है तो हम उसको पहले सोच लेते हैं। अब अगर वो काम हमारा वैसा ही हुआ तब तो भाई ठीक है। जैसे मैंने आपको जो प्रीवियस वीडियो था उसमें मैंने आपसे बोला था कि मान लो कि कल मैच होने वाला है सी एस के वर्सेस गुजरात का, और इसमें से आईपीएल कौन जीतेगी, तो मैंने जस्ट मान लिया कि भाई सी एस के गुजरात का कल मैच होगा जिसमें सी एस के जो है फाइनल जीतने वाली है। तो ये मेरी उस टाइम मैच हुआ नहीं था, तो ये मेरी क्या थी एक नल हाइपोथेसिस थी, और यही एक्चुअल में सच हुआ कि भाई अगले दिन क्या हुआ, मैच फाइनल हुआ, फाइनल होने के बाद यहाँ पर क्या हुआ, सी एस के जीत गई। तो वहाँ पर मैं बोलूँगा कि मेरी नल हाइपोथेसिस क्या हो गई, एक्सेप्ट हो गई। तो ये एक्सेप्ट होने के लिए किया क्या गया, जो मैच था उसको मैच को कराया गया। तो सेम फंडा हमारा यहाँ पर लगता है इस पूरे के पूरे फंडे में कि जो कोई भी हम हाइपोथेसिस सोचते हैं तो उस हाइपोथेसिस को टेस्ट करने के लिए कि वो जो मैंने सोचा है वो सही है कि गलत है, उसके लिए हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के टेस्ट होते हैं। तो वो जो हमारे टेस्ट होते हैं उन्हीं टेस्ट को हम यहाँ पर पैरामेट्रिक या नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट होता है, उसी का एक टाइप है हमारा स्टूडेंट t test. तो पहले थोड़ा सा समझ लें कि ये चीज़ क्या होती है। तो जो हमारी हाइपोथेसिस टेस्टिंग थी उसमें हम यहाँ टर्म बोले तो statistical test are conducted to test the null hypothesis, यानी कि जो हमारी नल हाइपोथेसिस है उसको चेक करने के लिए उसके टेस्ट को कंडक्ट कराते हैं, और जो मतलब जो हमने एक्चुअल में सोचा है उसके बारे में हम फाइनल डिसीजन निकालते हैं कि वो ठीक है या नहीं है। जैसे जैसे आप एग्जाम्पल देखोगे आपको सारी कहानी समझ आ जाएगी। अब यहाँ पर बाकी देखा जाए तो जो कोई भी हम टेस्ट परफॉर्म करते हैं वो अपने सैंपल्स के ऊपर करते हैं। तो सैंपल्स के ऊपर जो हम टेस्ट परफॉर्म कर रहे हैं उसमें हमारे दो तरह के टेस्ट आते हैं, एक हमारा आता है पैरामेट्रिक टेस्ट, एक हमारा आता है नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट। अब पैरामेट्रिक टेस्ट का मतलब सिंपल क्या है कि ये हमारे वहाँ यूज़ होते हैं जहाँ पे हमारी जो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन में मतलब जो हमारी पॉपुलेशन है, वो नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूशन हो। अब नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन क्या है तो इसको मैंने अपनी प्रीवियस जो पाइथन डिस्ट्रीब्यूशन था, उसके साथ नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन भी आपको मैंने पढ़ा दिया था। वहाँ जाके आप देख लेना नॉर्मल बस सिंपल क्या है कि इसमें एक ऐसा हमारा क्या होता है बेल शेप्ड कर्व बनता है और इसमें क्या होता है, बीच में हमारा मीन है तो पब्लिक हमारी क्या होती है इक्वली हाफ़ हाफ़ डिवाइड होती है। अगर हम कुछ भी करें, अगर मैं सिंपल बोलूँ कि मान लो एक से हमारे एक से लेकर दस तक की संख्या है तो पाँच हमारा बीच का मीन हो जाएगा, इधर भी बराबर डिसाइड है और इधर भी बराबर डिसाइड है। तो इस तरह हमारा मतलब है कि वैल्यूज़ हमारी बराबर बराबर क्या होती हैं, इधर उधर डिसाइड की जाती हैं। तो ये हमारा नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन है। तो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन के जितने भी हमारे सैंपल होंगे, उसमें हम अपने पैरामेट्रिक टेस्ट को अप्लाई करते हैं और जो नॉन मतलब नॉन नॉन नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन होंगे, जो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं होंगे, उनमें हम नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। बस इतना सा फंडा है। पैरामेट्रिक के अंदर हमारे आते हैं जेड टेस्ट t test और एनोवा टेस्ट नॉन पैरामेट्रिक में हमारे आते हैं chi square test U test और एस टेस्ट जिसको हम जो अपनी सेकंड यूनिट में यहाँ सॉरी थर्ड यूनिट में हम यहाँ देखने वाले हैं। अब इसमें जेड टेस्ट था, वो हमने प्रीवियस वीडियो जब हमने हाइपोथेसिस के बारे में बात की तो हाइपोथेसिस को जो हमने चेक किया था, वो हमने जेड टेस्ट से किया था, वो हम देख चुके हैं। आपने जेड टेस्ट के बारे में देखा भी था, जो आपने ये देखा था जेड is equal to यहाँ पे मीन माइनस मीन अपन ये तो ये पूरा फंडा हमारा जेड टेस्ट था। इसीलिए बोल रहा हूँ कि अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखी हो तो जाके देख लेना, क्योंकि उसी से मिलता जुलता हमारा t test है तो वो अगर आप कर चुके हो तो ये भी आपको बहुत ज़्यादा आसान लगेगा। तो चलिए हम अपना अगर स्टूडेंट t test के बारे में यहाँ पर शुरू करें तो भाई इसको डिफाइन कैसे कर सकते हैं? तो it is the type of parametric test का ये हमारा टाइप होता है, जो हमारा क्या करता है use to test the null hypothesis और स्मॉलर सैंपल यानी कि जो हमारे सैंपल छोटे होते हैं, उनमें हम क्या करते हैं, अपना स्टूडेंट t test को अप्लाई करते हैं। क्या करने के लिए वो टेस्ट करता है कि जो हमारी नल हाइपोथेसिस है वो एक्सेप्ट होगी या फिर रिजेक्ट होगी। तो उसी के लिए हमारा स्टूडेंट t test decide किया जाता है। अब जो हमारा जेड टेस्ट था इससे पहले वाला, उसमें हम एक चीज़ देख रहे थे कि यहाँ सैंपल हमारे बड़े यूज़ हो रहे थे। यानी कि अगर आप कहीं भी देखोगे तो यहाँ सैंपल देखो साइज़ सौ सैंपल साइज़ हो गया। लेकिन जो हमारे स्टूडेंट t test है, ये सिर्फ़ उन्हीं सैंपलों पर अप्लाई होगा जिनका जो सैंपल साइज़ है वो हमारा लेस देन थर्टी होगा। यानी कि तीस से कम साइज़ वाले जितने भी हमारे सैंपल होंगे, अगर आप क्वेश्चन देखोगे, वहाँ पर आपको पता लग जाएगा कि भाई सैंपल साइज़ तीस से नीचे है तो आपको पता लग जाएगा कि वहाँ पे आपको स्टूडेंट t test जो है अप्लाई करना ही करना पड़ेगा। तो जो स्टूडेंट t test है, उसको यहाँ पे हमारे डिस्कवर्ड किया था सर विलियम गोसेट ने, और इन्होंने नाम स्टूडेंट t test कैसे दिया था कि इनका एक पेन था, जैसे मेरे ये मान लो पेंसिल है, ये पेन है तो इस पेन को इन्होंने नाम स्टूडेंट दिया था तो उसी के बेस पर, क्योंकि जहाँ ये काम करते थे, वहाँ पर ये मतलब अपने नाम से उस रिसर्च का नाम नहीं रख सकते, वरना यहाँ पर होता गोसेट t test ऐसे करके कुछ होता। तो इसीलिए इसको स्टूडेंट t test नाम से भी बोला जाता है, बाकी इसको t test बोलते हैं सिंपली, या स्टूडेंट t test या फिर स्टूडेंट टी डिस्ट्रीब्यूशन करके भी बोलते हैं। तो यानी कि कुछ नाम हो गए। अब अगर कंडीशन देखें कि भाई इसके लिए हमको क्या क्या चाहिए तो जो स्टूडेंट t test है उसमें सबसे पहली कंडीशन क्या है कि जो हमारा सैंपल है वो लेस देन थर्टी होना चाहिए, यानी कि छोटे सैंपलों पर ही हमारा ये सिर्फ़ अप्लाई होता है। दूसरा क्या है कि जो हमारी नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन होती है उसमें से रैंडमली हम यहाँ सेलेक्ट करते हैं कोई भी सैंपल को, यानी कि ऐसा नहीं हमने एक तरफ़ से उठा लिया, हम रैंडम कुछ भी यहाँ पर थर्टी से नीचे सैंपलों को उठाते हैं। तीसरे इसमें कंडीशन क्या होती है कि भाई स्टैंडर्ड डेविएशन हमको पता नहीं होता है, जो हमारा पॉपुलेशन का है वो स्टैंडर्ड डेविएशन हमको पता नहीं होगा। कंडीशन है, क्वेश्चन आप सॉल्व करोगे आपको समझ आ जाएगा। फोर्थ कंडीशन क्या है, when the difference between mean of two population is tested, जब हम कोई भी दो पॉपुलेशन का मीन टेस्ट करेंगे तो उस टाइम पर जो उनका डिफरेंस होगा, मतलब जो हमारा वेरिएंस होगा, उन वेरिएंस में कोई भी डिफरेंस नहीं होगा।
कहानी है बस, आगे अगर आपके काम आएगी तो मैं आपको समझा दूँगा। और लास्ट हमारा है कि इसमें हम फाइंड आउट करते हैं डिग्री ऑफ फ्रीडम को। अब डिग्री ऑफ फ्रीडम मतलब क्या है कि जैसे जितने हमारे टोटल सैंपल होंगे उसमें हम एक माइनस कर देंगे तो वो हमारा डिग्री ऑफ फ्रीडम हो जाएगा, यानी कि D F is equal to N minus one. अब यहाँ पर हमको दो चीज़ चाहिए होती है, जैसे पहले वाला जो हमारा था उसमें हमको लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस चाहिए, लेकिन यहाँ पर हमको दो चीज़ चाहिए, एक हमारा डिग्री ऑफ फ्रीडम और दूसरा हमारा लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस। तो level of significance mostly case में आप जितने भी क्वेश्चन देखोगे मोस्टली केस में हम फाइव परसेंट यूज़ करते हैं, और जब फाइव परसेंट यूज़ करेंगे तो जीरो पॉइंट जीरो फाइव की वैल्यू आ जाएगी, और इनकी जो कोई भी वैल्यूज़ है वो आपको टेबल के अंदर मिल जाएगी। जो आपको पता है इनके जो टेबल होंगे वो मैं ट्राई करूंगा कहीं भी नोट्स के साथ अटैच कर दूंगा। तो स्टूडेंट t test की टेबल अलग है, जेड टेस्ट की टेबल अलग है, तो उनमें आप देख सकते हो। अब अगर इसके जनरल फॉर्मूला के बारे में बात करें तो इसका फॉर्मूला हमारा सेम जेड की तरह होगा, जो हमारा जेड टेस्ट का फॉर्मूला था, T is equal to X bar minus mu upon standard error of mean, यानी कि नीचे हमारा स्टैंडर्ड एरर मीन है। अब स्टैंडर्ड एरर मीन का जो फॉर्मूला था वो था sigma upon under root N. अब क्या क्या है, तो यहाँ पर जो ये होता है आपको बता, देखो म्यू आपने क्या, आपने देखा होगा कि एच जो नॉट है ये हमारा क्या है, हाइपोथेसिस है, और नल हाइपोथेसिस है, उसके लिए हम ऐसे ही म्यू यूज़ करते हैं और बाद में कोई भी वैल्यू लिखते हैं। तो जो हमारा म्यू है वो हमारा क्या है कि जो हाइपोथेटिकल का मीन है, यानी कि जो हमने मीन है जो हाइपोथेसिस हमने सोच रखा है उस मीन को हम यहाँ पर पुट करेंगे। इसमें लोग कंफ्यूज आते हैं कि इसमें कौन सा पुट करना है, इसमें कौन सा पुट करना है। तो यहाँ पर जो हमारा सैंपल है, एक्चुअल में जो हमारा सैंपल है उसका मीन पुट करना है एक्स में, और जो म्यू है यहाँ पर हमको हाइपोथेसिस का मीन पुट करना है, जो हाइपोथेसिस का मीन निकल के आएगा क्वेश्चन में आप समझ जाओगे। और यहाँ पर हमारा सिग्मा है, यहाँ हमारा एन है। अब जो सिग्मा है हमारा स्टैंडर्ड डेविएशन, उसको यहाँ पर हम एस से डिनोट करेंगे, कंफ्यूज ना हो इसलिए क्योंकि भाई जेड टेस्ट में हम सिग्मा ले लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो स्टैंडर्ड डेविएशन है वो हमारा निकलेगा कुछ इस तरह से, यानी कि जो पहले निकल रहा था सेम है, लेकिन एन की जगह आ जाएगा एन माइनस वन। मैंने आपको पहले ही बोला कि भाई जो स्टूडेंट t test इसमें हम डिग्री ऑफ फ्रीडम का यूज़ करते हैं, तो डिग्री ऑफ फ्रीडम में हमारा एन माइनस वन यहाँ पे आता है, तो इसलिए हम सिर्फ एन ना लिख के यहाँ पर लिखेंगे एन माइनस वन। तो जितने भी हमारे स्टैंडर्ड डेविएशन निकलने हैं पूरे स्टूडेंट t test के अंदर, वहाँ पर हर तरफ हम क्या करेंगे एन माइनस वन करेंगे। ऊपर का फॉर्मूला सेम है, sum of x minus x mean का स्क्वायर। अब देखो जो मी, जो हमारा स्टैंडर्ड डेविएशन है इसके और भी फॉर्मूले होते हैं, आप लोगों ने ये भी देखा होगा, sum of D square upon N minus whole square, sum of D upon N का होल स्क्वायर। तो बहुत सारे फॉर्मूले होते हैं, तो हमें केवल कोई एक फॉलो करना है, क्योंकि आप अलग अलग चक्कर में पढ़ोगे तो उनके लिए वैल्यूज अलग निकालनी पड़ती हैं। बस अपना एक फंडा समझ लो, आपको केवल ये निकालना है एक्स माइनस एक्स बार, यानी कि जो मीन का होल स्क्वायर, यही आप फॉलो करते रहोगे, आपकी सारी कहानी आगे चलती रहेगी। तो ये फॉर्मूला जनरल आपको पता लग गया। अब क्वेश्चन में हम डायरेक्टली पुट करेंगे। अब प्रॉपर्टीज के बारे में बात करें तो जो हमारा स्टूडेंट t test है वो हमारा नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन के सिमिलर होता है, वेल शेप्ड होता है। ये मैं थ्योरी इसलिए पढ़ा रहा हूँ क्योंकि भाई थ्योरी भी एग्जाम में कई बार आई है और डायरेक्ट क्वेश्चन भी कई बार बन के आता है कि write about the parametric test hypothesis के क्या होते हैं, तो ये कहानी लिखनी पड़ेगी, टेस्ट के बारे में लिखना पड़ेगा, एक टेस्ट समझा देना। तो ऐसी थ्योरी भी आती है तो वो भी आप अच्छे से लिखकर आ जाओ। बाकी कोई भी डाउट्स हो, कोई भी क्वेश्चन आपको क्वेश्चन पेपर का कैसा भी हो, कमेंट्स करके आप लोग पूछ लेना। तो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन के ये सिमिलर होता है, बेल शेप का इसमें भी कर्व बनता है, और टी डिस्ट्रीब्यूशन इसके अंदर क्या होता है हमारा जीरो होता है, कंटिन्यू। ये थोड़ी बातें आप देख लेना, माइनस माइनस प्लस में ये है। ग्राफ देख लो कि ग्राफ इसका भी सिमेट्रिक होता है, यानी कि बीच की लाइन है इधर उधर बराबर, सबसे ऊपर वाला नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन है, ये हमारा टी डिस्ट्रीब्यूशन है, हमारा डिग्री ऑफ फ्रीडम बारह हो, ये हमारा T distribution degree of freedom three हो। अब ये थ्री और बारह का मतलब क्या है यार, रैंडम कुछ भी हो सकता है, पंद्रह भी हो सकता है, दो भी हो सकता है, ये ऐसा दिया क्यों है? ये इसलिए दिया है क्योंकि डिग्री ऑफ फ्रीडम जितना कम होता जा रहा है, हमारा जो कर्व है वो हमारा और नीचे जाता जा रहा है, फ्लैटर। तो ये समझाने के लिए यहाँ पर दो लिखी है। अगर मैं यहाँ डिग्री ऑफ फ्रीडम दो कर दूंगा तो मेरा कर्व और इसके नीचे बनेगा, डिग्री ऑफ फ्रीडम मैं पंद्रह कर दूंगा इसके ऊपर बनेगा, छोटा कर दूंगा और नीचे बनेगा। तो डिग्री ऑफ फ्रीडम से क्या हो रहा है कि जितनी जितनी हमारी फ्रीडम ये कम होती जा रही है, हमारा जो ये है जो हमारा ग्राफ है कर्व है वो भी हमारा नीचे होता जा रहा है। तो बस इतना सा मतलब है इस डिग्री ऑफ फ्रीडम का, ठीक है। तो ये कर्व हमारा इस तरह का होता है। थ्योरी बातें आप जारी समझ गए। अब समझते हैं कि हम क्वेश्चनों को कैसे सॉल्व करेंगे। तो वही प्रोसीजर जो हमने जेड टेस्ट में अप्लाई किया था, हाइपोथेसिस में अप्लाई किया था, वही हमारा यहाँ अप्लाई होगा। सबसे पहले आपको नल हाइपोथेसिस सेट करनी है, क्या कैसे होगी। Then उसके बाद आपको यहाँ पर स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना है। ये इसलिए निकालना है क्योंकि एन माइनस वन करके आपको निकालनी है, तो इसलिए ये निकालना है, फॉर्मूला जनरल है। उसके बाद आपको डिग्री ऑफ फ्रीडम पता करनी है, ये है, और लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस पता करना है कि मोस्टली केस में आप जो है five percent level of significance का यूज़ करोगे। फोर्थ स्टेप क्या है कि अब आपको अपना टी वाला फॉर्मूला लगाना है जो हमने देखा था, एक्स बार माइनस मीन, यानी कि जो हमारा sample mean minus hypothetical mean upon यहाँ पर स्टैंडर्ड ऑफ एरर है, यानी कि S upon under root N. S हमारा है स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ सैंपल, और ये इसको निकालते हैं हम ऐसे, यानी कि ये वैल्यू यहाँ निकलेगी और यहाँ पर हम इसकी वैल्यू पुट कर देंगे एन, और ये तीनों चीज़ें हमको गिवन मिल जाएंगी। तो बस हमको पूरे क्वेश्चन जितने भी होंगे हाइपोथेसिस t test के, हमको सिर्फ स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना होगा, बाकी चीज़ें हम ऑलमोस्ट यहाँ पर पुट करते जाएंगे, ठीक है। बाकी यहाँ पर वही कंडीशन है कि अगर जो हमारे कैलकुलेटेड है, टी कैलकुलेटेड मतलब जो हमने निकाली है, और टी टेबुलेटेड जो हम टेबल फॉर्म से ले रहे हैं, तो अगर कैलकुलेटेड वाली हमारी इससे कम है तो एक्सेप्ट हो जाएगी, इससे ज़्यादा है तो हमारी रिजेक्ट हो जाएगी। सेम कहानी जो आपने पिछली वीडियो में पढ़ा था उसी की तरह कुछ को सेम मिलेगा। बाकी लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस, ये एक हमारा लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस है, ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि मोस्टली केस में ये हमारा 95% अगर होता है तो यहाँ पर क्या करते हैं 0.05 आ जाएगा। आपको बताया 95 का मतलब क्या है कि 95% कॉन्फिडेंस है, यानी कि 5% लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस हो जाएगा, यानी कि 5% है कि ये फेल होगा, उसमें 0.05 आ जाएगा। तो यहाँ पर जो वैल्यू है टी की वो 0.05 करनी पड़ेगी, एक्स जो मीन है और ये प्लस माइनस, मतलब अगर हम एक तरफ प्लस में करेंगे एक तरफ माइनस करेंगे और हमको एक रेंज मिल जाएगी लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस की कितने में क्या है। ये एक क्वेश्चन में शायद आएगा तो उसमें मैं आपको बता दूंगा कैसे करते हैं, अगर कभी आ जाता है तो आप करके आ सकते हो, ठीक है, सिंपल सी बात है। तो अब हमारे पास जो स्टूडेंट t test है वो तीन तरह के आते हैं जो आपने सिलेबस में भी देखे होंगे, Sample t test, pooled या unpaired t test और Paired t test. तो हम एक एक करके तीनों को समझते हैं। जो मेन हमारा है वो हमारा Sample t test है, तो इसको आप थोड़ा डिटेल्स में अच्छे से समझ लेना, आगे की कहानी आप ऑटोमेटिक थोड़ा बहुत समझ लो या छोड़ भी सकते हो, कोई बात नहीं है। तो अगर हम पहला समझे Sample t test, तो सैंपल जो आपने पहले पढ़ा था जनरल बातें करनी है, फॉर्मूला आपके सामने ये है, इसका फॉर्मूला ये है, और Sample t test का मतलब क्या है कि यहाँ पर क्या है कि it is a normal in which standard deviation is unknown. इसमें हमें स्टैंडर्ड डेविएशन पता नहीं है, हमको कैलकुलेट करनी है।
And want to determine the mean of a sample which is drawn from the population. और हमें इस मीन में वही करना है जो कैलकुलेशन वगैरह होती है, और इसके प्रोसीजर ये है ना, ये याद रखना है, ये प्रोसीजर हर एक में हमारा सेम ही लगने वाला है, तो फिक्र लेने की जरूरत नहीं है। डायरेक्टली हम चलो क्वेश्चन पे आते हैं। तो यहाँ पर दिया है सैंपल ऑफ ट्वेंटी आइटम, एक हमारा कोई सैंपल है उसमें बीस आइटम है, देख लो कोई भी क्वेश्चन होगा वो तीस से कम आइटम ही होंगे, क्योंकि ये हमारा t test लगेगा। तो बस यहाँ आप समझ जाओ कि यहाँ ट्वेंटी सैंपल है, मतलब यहाँ पर हमें t test लगाना पड़ेगा। हैज़ मीन फोर्टी टू यूनिट, यानी कि कोई हमारा एक सैंपल है जिसमें बीस आइटम है जिसका मीन बयालीस यूनिट है और स्टैंडर्ड डेविएशन फाइव यूनिट है, ठीक है। ये हमारा सैंपल का स्टैंडर्ड डेविएशन है, ओके। और मैंने आपको बोला कि पॉपुलेशन का जो स्टैंडर्ड डेविएशन वो हमको नहीं पता होता, यानी कि जो बीस सैंपल है वो हमने कहाँ से निकाला है, कोई बड़ी पॉपुलेशन है उसमें से हमने बीस सैंपल निकाले हैं, तो जो बड़ी पॉपुलेशन है उसका स्टैंडर्ड डेविएशन हमको नहीं पता होता है, ये होती है। और जो जेड टेस्ट में उसमें हमें उसका पता होता था, तो कंफ्यूज मत हो, वो वहाँ देख लेना, ये आप t test का यहाँ पे देखो। तो t test का मतलब हमको क्या है, ट्वेंटी फोर यूनिट मीन हो गया, स्टैंडर्ड डेविएशन फाइव यूनिट हो गया। Now test the hypothesis that it is a random sample from a normal population with mean forty five unit, forty five unit. यानी कि अब ये कह रहा है कि भाई ये हाइपोथेसिस को टेस्ट करो कि क्या ये हमारा है वो उस नॉर्मल पॉपुलेशन से लिया है जिसका मीन हमारा फोर्टी फाइव यूनिट होगा कि नहीं होगा। तो अब यहाँ पर अगर देखें तो हमारा जो सैंपल हो जाएगा N is equal to twenty हो जाएगा, गिवन में देखें। अब आपको पता है कि मैंने बोला सैंपल का जो मीन है उसको हम यहाँ पर लिखेंगे ये, तो एक्स नॉट हो जाएगा हमारा फोर्टी टू यूनिट। अब स्टैंडर्ड डेविएशन हमारा एस क्या हो जाएगा यहाँ पर फाइव, हमको स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना नहीं है, हमको गिवन हो गया। अब यहाँ पर है हाइपोथेसिस टेस्ट करनी है, तो जो म्यू है, क्योंकि ये हमारे हाइपोथेटिकल मीन है, तो हाइपोथेटिकल मीन को हम म्यू से डिनोट करते हैं, तो ये हमारा हो जाएगा फोर्टी फाइव। अब हमारा सिंपल सा फॉर्मूला क्या था, टी इज इक्वल टू ये वाला हमारा पहले था सैंपल मीन माइनस हमारा हाइपोथेटिकल मीन अपॉन हमारा स्टैंडर्ड एरर ऑफ मीन था, जिसका S upon under root N था। अब यहाँ पर अगर हम वैल्यू पुट करें तो एक्स मीन हमारा क्या हो जाएगा, फोर्टी टू हो गया, म्यू हमारा हो जाएगा यहाँ पर कितना है फोर्टी फाइव है, ये हो गया, अपॉन एस हमारा हो जाएगा यहाँ पर फाइव और अंडर रूट एन हमारा हो जाएगा, क्योंकि सैंपल हमारा कितना है यहाँ पर ट्वेंटी है, तो यहाँ पर ट्वेंटी हो जाएगा। जब हम इसको सॉल्व करेंगे माइनस थ्री आ जाएगा, फाइव का फाइव, अंडर रूट ट्वेंटी को आप सॉल्व करोगे फोर पॉइंट फोर सेवन टू आएगा। देखो आप लोग चाहो कैलकुलेटर लेके बैठ सकते हो, नोटबुक आप उसे समझ सकते हो। अब हम क्या करेंगे, इसको यहाँ पे डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा minus three upon one point one one eight आ जाएगा। अब जिसको सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा minus two point six eight. अब आपको मैंने पहले ही बताया था कि जो हमारा ये है, इसमें आपको देखना है एक तरह से ये वाला कि t test भाई यहाँ पर क्या है कि निगेटिव पॉजिटिव कुछ भी होगा, हमारी जो वैल्यू वो पॉजिटिव में आ जाएगी, is less than tabular form, यानी कि जो हमारी ये वैल्यू है वो हमारी इससे कम होनी चाहिए, तभी हमारा ये पास होगा। तो अब हमारी वैल्यू कितनी आई है यहाँ पर, माइनस को चलो हम इंग्लिश कर सकते हैं। मैंने बोला कि ये हम जब ये डंडे लगा देते दोनों तो हमारा माइनस प्लस पॉजिटिव दोनों हो जाते हैं। अब इनको बोलते क्या है ये आप लोग कमेंट्स में लिख के बताओ, देखते हैं कितने लोगों को इसके बारे में पता है। तो ये हमारा हो जाएगा एक तरह से प्लस, तो टू पॉइंट सिक्स एट थ्री। अब हमारी वैल्यू कितनी है, हमने लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस लिया है इसमें फाइव परसेंट जो हमें यहाँ गिवन भी है, और डिग्री ऑफ फ्रीडम हमारी कितनी होगी, तो डिग्री ऑफ फ्रीडम के लिए मैंने आपको बताया था कि D F is equal to N minus one निकलेगा। एन हमारा कितना है यहाँ पर ट्वेंटी दिया है और माइनस वन कर देंगे हम तो नाइनटीन आ जाएगी। तो हमको यहाँ पर चाहिए टी 0.05 की value at the 19 degree of अब जब आप t test का चार्ट देखोगे तो इसमें आपको दोनों चीज़ें देखने को मिलती हैं। एक तरफ़ से आप यहाँ पर लगाओगे डिग्री ऑफ़ फ्रीडम और एक तरफ़ से आप लगाओगे यहाँ पर जो हमारा एरर यानी कि जितना लेवल ऑफ़ सिग्निफिकेंस वो। दोनों वैल्यू करके हमारी निकल आती है। अब हमारा जो रूल क्या था कि हमारा ये इससे कम होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर देखा जाए तो जो हमारी फाइंड आउट वैल्यू हुई है वो है टू पॉइंट सिक्स एट थ्री और यहाँ पर जो हमारी गिवन वैल्यू है वो कितनी है? 2.093 तो अब देखा जाए तो ये इससे स्मॉलर की जगह क्या है? ग्रेटर है। और जब ये इससे बड़ी होती है तो हम जानते हैं क्या हो जाएगा? नल हाइपोथेसिस हमारी क्या हो जाएगी? रिजेक्ट हो जाएगी। तो इस केस में क्या हो जाएगी? हमारी नल हाइपोथेसिस क्या हो गई? रिजेक्टेड हो गई। तो यही होता है। अब आपको चलो, ये क्वेश्चन मैंने सिंपल आपको समझा दिया, ऐसे सॉल्व होगा, लेकिन अब आपके सामने आएगा कि आपको लिखना कैसे है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि भाई एग्जाम में आता है तो आप कैसे लिखोगे। तो एग्जाम में मोस्टली जो क्वेश्चन आता है वो भी हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का था। ये हमारे क्वेश्चन पेपर से उठाया हुआ क्वेश्चन है, एच का था शायद। तो यहाँ पर क्या लिखा है, the height of ten male of a given locality. मैं इस वाले को इतना ध्यान दे इसलिए पढ़ा रहा हूँ क्योंकि मोस्टली एग्जाम में यही आते हैं, ठीक है। बाकी जो पेयर्ड और सॉरी unpaired पेयर्ड है वो तो बाद की बात है, ये मेन है जो सिंपल वाले हैं। तो height of ten male of a given locality are found to be, ये हमारे दस मेल है जिनकी हाइट यहाँ पर दी हुई है। This it is reasonable to believe that the average height is sixty four inch. तो ये हमारी हाइट है, यहाँ पर लिखता है रीजनेबल या ये हमारी क्या है, हाइट है। Now test at five percent significance level, पाँच परसेंट सिग्निफिकेंस लेवल पे हमें चेक करना है नौ डिग्री ऑफ फ्रीडम पे, और इनकी जो वैल्यू दे रखी है वो हमारी गिवन है वन पॉइंट एट थ्री। देखो मैंने पहले ही बोला जो वैल्यू होगी वो आपको एग्जाम में दे दी जाएगी, नहीं दी जाएगी टेबल मिल जाएगी। अगर कुछ भी नहीं मिलता है तो आप टीचरों से डायरेक्ट बोल लो कि सर हमको ये वाली वैल्यू पता करके दो, हमको नहीं यहाँ पर, और वो दिया नहीं है, तो आपका हक है ये। बाकी कैलकुलेटर आप लेके जा सकते हो इसको कैलकुलेट करने के लिए। तो पांच स्टेप मैंने आपको बताए थे। सबसे पहले हमें डिसाइड करना है set up the null hypothesis. तो इन्होंने बोला it is reasonable to believe that average height is, क्या ये बिलीव कर सकते हैं कि भाई इनकी एवरेज हाइट सिक्सटी फोर है? तो पहले हम ये ले लेंगे कि मान लो नल हाइपोथेसिस में हम मान लेते हैं कि जो एवरेज हाइट है वो हमारी क्या है, सिक्सटी फोर इंच है। तो नल हाइपोथेसिस हमने ले ली कि the average height of ten male is sixty four inch. तो हमने कंडीशन पहले ही बना दी, H naught is comma inverted comma mu is equal to sixty four, यानी कि जो हमारा मीन है वो हमारा एवरेज हाइट है, हमारी मीन हो जाएगी, तो मीन हमारा सिक्सटी फोर इंच गिवन है। सेकंड कंडीशन, हमको स्टैंडर्ड डेविएशन फाइंड आउट करना है। तो हम क्या करेंगे, सिंपल सी वैल्यू निकाल देंगे। जो मैंने स्टैंडर्ड डेविएशन का आपको फॉर्मूला बताया था, क्या फॉर्मूला था, अगर मैं सिंपल बोलूँ S is equal to under root sum of x minus x bar का होल स्क्वायर अपॉन यहाँ पर क्या आ जाएगा, हमारा एन माइनस वन आ जाएगा। यही फॉर्मूला है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक्स जो हमें गिवन है, अब एक्स का हम निकालेंगे सबसे पहले मीन। तो जब एक्स का मीन निकालेंगे तो इन सब का सम कर देंगे अपॉन वैल्यू जितनी, ये चीज़ आप जानते हो, six sixty five upon ten कर देंगे, सिक्सटी सिक्स पॉइंट फाइव, ये हमारा क्या निकल आया, इसका मीन निकल आया, ठीक है। अब यहाँ पर डी is equal to निकालते हैं एक्स माइनस एक्स बार, तो एक्स माइनस एक्स बार करते जाएंगे यानी कि सिक्सटी सिक्स पॉइंट फाइव, तो seventy minus sixty six point five thirty three point five, sixty seven minus sixty six point five zero point five. तो इस तरह हम इसमें से मीन को माइनस करते करते ये वैल्यू सारी निकाल देंगे। उसके बाद हम करेंगे इसका स्क्वायर, यानी कि इनका पूरा स्क्वायर चाहिए, क्योंकि भाई हमको फॉर्मूले में देख लो आपको क्या चाहिए, ये चाहिए, इसका स्क्वायर कर देंगे, सबकी वैल्यू निकल आई यहाँ पर। अब क्या करेंगे, हमें चाहिए इनका सम, तो जब हम इनका सम करेंगे तो हमारे पास आई नाइन्टी टू पॉइंट फाइव। अब जब हम अपना स्टैंडर्ड डेविएशन निकालेंगे यहाँ पर, Sum of x minus x mean का whole square upon n minus one तो ये हमारा नाइन नाइन्टी टू पॉइंट फाइव हो गया। यहाँ पर इसकी वैल्यू जो हमने यहाँ सम किया एन माइनस वन एन हमारा कितना था? टेन टेन माइनस वन यहाँ हो गया नाइन आ जाएगा। अब इनको जब हम यहाँ सॉल्व करेंगे ninety two point five point nine इनको सॉल्व करेंगे under root ten point two seven है अंडर रूट पहले से लगा हुआ है। अब टेन पॉइंट टू सेवन का अंडर रूट जब हम अपने कैलकुलेटर का यूज़ करके हटाएँगे तो हमारी वैल्यू आ जाएगी थ्री पॉइंट टू ज़ीरो तो हमको यहाँ पर स्टैंडर्ड डेविएशन मिल गया थ्री पॉइंट टू ज़ीरो अब हमारा डिग्री ऑफ़ फ्रीडम यहाँ पर कितना है? नाइन है। अब आगे कहानी क्या है कि अब हमें ये फॉर्मूले में पुट करने हैं। लेवल ऑफ़ सिग्निफिकेंस हमारा गिवन था zero point zero five percent लेना। तो t test हमारा क्या था? X minus mu upon S upon under root n ठीक है? तो इसी को हम जो है ऐसे भी लिख सकते हैं। तो कंफ्यूज मत होना अगर कहीं पर आपको ऐसा लिखा मिल रहा है, क्योंकि ये हमारा क्या है? अगर देखा जाए कायदे में तो अगर मैं आपको बताऊँ, ये हमारा क्या है? इस तरह से है और ये एस और ये हमारा क्या है? अंडर रूट एन है। तो अगर हम यहाँ पर क्रॉस चेक ही करना है तो इसके नीचे भी हमारा वन होगा, ये ऐसे हो जाएगा, ये ऐसे हो जाएगा। तो हमारा आएगा एक्स माइनस म्यू और यहाँ पर अंडर रूट हमारे नीचे एस चला जाएगा और इंटू ये हमारा क्या चलेगा इसके पास तो ये हमारा क्या हो जाएगा अंडर रूट एन तो इसलिए हमारा क्या बन जाता है, ये इस तरह का बन जाता है। तो अगर कहीं ऐसा लिखा मिलता है तो आपको कंफ्यूज नहीं होना, ओके? तो अब हमारी वैल्यू हमको सब मिल गई। ये हमारा है मीन ऑफ़ सैंपल जो हमने निकाल लिया 66.5 ये हमारा हाइपोथेटिकल है जो हमको प्रूफ करना है तो वो हमारा 64 है। ये हमारा एस स्टैंडर्ड है जो हमने निकाल लिया 3.20 अभी थोड़ी देर पहले हमने यहाँ पे निकाला 3.20 आ गया। ये हमारा अंडर रूट एन है तो एन हमारा कितना था, यहाँ पर टेन है। कंफ्यूज मत होना, जो टी है उसमें हमारा अंडर रूट एन लगेगा, लेकिन जो स्टैंडर्ड डेविएशन है उसमें एन माइनस वन लगेगा। भूल जाओ तो टी में ही भाई एन माइनस वन लगा दो, वो नहीं लगाना है। ये हो गया। अब इनको आप कैलकुलेटर की मदद से सॉल्व करते जाओगे, सॉल्व करते जाओगे, वैल्यू निकल के आएगी टू पॉइंट फोर सेवन। अब डिसीजन मेकिंग की बारी है तो टू पॉइंट फोर सेवन है, वो भी हमारा ग्रेटर देन है वन पॉइंट एट थ्री से, तो इसलिए क्या हो जाएगा, ये जो टेबुलेटेड वैल्यू है वो हमारी इस जो कैलकुलेटेड वैल्यू है वो हमारी टेबुलेट से बड़ी है, तो इसलिए नल हाइपोथेसिस क्या हो जाएगा, रिजेक्ट हो जाएगा। दो केस में यहाँ पे रिजेक्ट हो गया, तो यही है। अब थर्ड हमारा यहाँ पर एक एग्जाम्पल है, तो ये आपको भी साथ में सॉल्व करते जाना है। मैं बस आपको जो है हिंट बता देता हूँ कि आपको करना कैसे सॉल्व है। तो अब अगर हम यहाँ पे क्वेश्चन पढ़े क्या है, the random sample of ten boys has the following IQ. IQ मतलब आप समझ लो कि आईक्यू लेवल कितना कैसा है। तो यहाँ पर हमने क्या किया, दस बच्चे उठाए हैं, दस लड़के हैं, उनका आईक्यू का लेवल हमारा ये है, दस वैल्यू दे रखी है। अब can these data support the assumption of a population mean IQ of hundred, यानी कि इन्होंने पूछा कि क्या जो हमारा ये डाटा है, जो पॉपुलेशन, हाँ, इस डाटा के बेस पर जो हमारी पॉपुलेशन है जिससे हमने ये उठाया है, उसका मीन का जो एवरेज मीन है, जो आईक्यू का मीन होगा वो सौ हो सकता है या नहीं हो सकता है। Found out a reasonable range in which the most of the mean IQ value of sample of ten boy exist. अब इनका क्या है, हमें इनकी एक रेंज भी पता लगानी है। अब कह रहे हो कि भाई इतना सारा दे दिया, अब इसको हम निकालेंगे कैसे? तो देखो सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें अपना हाइपोथेसिस निकालना है। तो पहले नंबर पे हम क्या करेंगे, यहाँ पर नल हाइपोथेसिस डिसाइड करेंगे। तो नल हाइपोथेसिस हमारी यहाँ पर क्या हो जाएगी कि हमारा क्या है कि जो हमारे पॉपुलेशन मीन है वो हंड्रेड है। तो हम यहाँ पर मान लेंगे कि जो हमारी पॉपुलेशन का मीन है वो आपका हंड्रेड है। फेयर आप खुद कर लेना, मैं आपको करवा देता हूँ। तो यहाँ पर हमारी कंडीशन क्या बन जाएगी, पहली H naught is equal to mu is equal to हमारा क्या आ जाएगा हंड्रेड। तो ये हमारी पहली कंडीशन आ गई, ठीक है। अब इन्होंने यहाँ पर हमको जो अल्टरनेट क्या हो जाएगा, इन्होंने लेस देन या मोर देन नहीं दिया तो हमारा जो अल्टरनेट हो जाएगा एच वन वो हो जाएगा mu is not equal to hundred. तो हमें यहाँ पर क्या है टू टेल का टेस्ट परफॉर्म करना है, यानी कि टू टेल्ड वाला। तो हमें यहाँ वैल्यू निकालनी है, इसलिए मैं बोल रहा था, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, हमारी चीज़ बनेगी पहली। अब सेकंड हमें क्या स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना है, तो उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, इसका मीन स्टैंडर्ड डेविएशन सब कुछ निकालना पड़ेगा। तो हम यहाँ पर क्या बनाएंगे, अपना पूरा चार्ट बनाएंगे। तो इनको हम एक्स की वैल्यू मान लेते हैं जो हमने यहाँ पर दिया है। तो पहले मैं क्या करता हूँ, इन सबको उतार लेता हूँ यहाँ पर। तो मैंने क्या किया, यहाँ पर इनको जो है सीरियल वाइज, देखो आपको इसी तरह नोट डाउन करने हैं। अब मुझे चाहिए इसका डी वैल्यू सेकंड, तो यहाँ पर डी is equal to क्या है हमारा, एक्स माइनस एक्स नॉट, ये हमारा निकलेगा। तो यहाँ पर एक्स नॉट हमारा क्या है, मीन है। तो पहले हमें इसका मीन निकालना है, तो इसके मीन के लिए क्या करना है, जितनी भी ये वैल्यू है इन सबका सम करके अपॉन में जितने नंबर है वो कर देंगे, थ्री सिक्स नाइन दस, यानी कि यहाँ पर एन हमारा हो गया दस। अब इनका सम करना है तो बस अपना उठाओ कैलकुलेटर, क्योंकि ज़्यादा टाइम भी नहीं देना है पेपर में, खुद करोगे टाइम ज़्यादा लगेगा, कैलकुलेटर से करोगे टाइम कम लगेगा और टाइम आपको बचाना है। तो चलो मैं जल्दी से फटाफट इसको पूरा मीन निकाल लेता हूँ। तो इनका जो टोटल सम आया वो आया है 972। तो यहाँ हम कर देंगे 972 अपॉन एन, हमारे टोटल नंबर 10 है, जहाँ पर निकलेगी 97.2। तो ये हमारा क्या निकला है, इसका मीन निकल के आ गया। अब हमको क्या करना है, इसका माइनस निकालना है। तो हम यहाँ क्या करेंगे, इसे करेंगे एक एक करके 70 माइनस नाइन्टी सेवन पॉइंट टू करेंगे, जो आंसर आएगा। तो इसी तरह हम क्या करेंगे, सबका यहाँ पर क्या करेंगे, माइनस कर करके वैल्यू निकाल लेंगे। मैं लिख लेता हूँ, आप भी अपना रफ में करना शुरू कर दो। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, सबकी वैल्यू यहाँ पर कैलकुलेट कर करके मैंने उतार लिया। तो 70 माइनस यहाँ पे 97.2 इस तरह, तो 120 माइनस ऐसे कर करके मैंने सबका यहाँ पे x माइनस एक्स बार जो हमारा इसका मीन था वो मैंने वैल्यू निकाल दी। अब इनका यहाँ स्क्वायर निकालना, दो ही चीज़ें निकालनी होती है। स्क्वायर हमने निकाल दिया, इनकी जो वैल्यू है 27, स्क्वायर करेंगे सबका पॉजिटिव आता आएगा। अब आप कितनी बार भी करके देख लेना, जो हमारी ये डी की वैल्यू है वो मोस्टली यहाँ जीरो आएगी। यहाँ पे हमारा कितना आया था, 972 आया था। अब जो इन सब का सम है हमारा, इन सबको जो हम सम करेंगे इसकी वैल्यू हमारी आएगी one eight three three point six zero. आप करके देख लेना एक बार, मैं टाइम के चक्कर में यहाँ पे पूरा कर रहा हूँ। तो यहाँ हमारा डी स्क्वायर की वैल्यू मिल गई, यानी कि एक्स माइनस एक्स बार। अब आपको पता है स्टैंडर्ड डेविएशन कैसे निकालते हैं, तो S is equal to under root sum of x minus x का square upon N minus one. ये हमारा एन माइनस वन हम इसमें करते हैं, जो हमारे डिग्री ऑफ फ्रीडम यूज़ करते हैं इस वाले में स्टैंडर्ड t test में, अदरवाइज हम सिंपल लिखते हैं। तो एस इज इक्वल टू हमारा कितना आ जाएगा, सम ऑफ ये हमारी वैल्यू कितनी है, one eight three three point six zero आ जाएगा। एन माइनस वन क्या है, टेन माइनस वन आ जाएगा। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, अंडर रूट हमारा one eight three three point six zero upon nine आ जाएगा। तो अब अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो S is equal to under root हमारा आ जाएगा two zero three point seven three. अब अगर हम इस अंडर रूट को हटाते हैं तो हमारी वैल्यू आती है 14.273। पहली बार तो मुझे आईफोन का पता ही नहीं लगा कि इसमें अंडर रूट आता कैसे है, हर तरफ लिख लिया कहीं आ ही नहीं रहा, फिर धोखे से ऐसे घूम गया तब पता चला भाई आईफोन में घुमाने के बाद आपको ये सारे ऑप्शन मिलते हैं। सैमसंग में अलग से बटन भी दे रखा है। तो ये हमारी क्या है, स्टैंडर्ड डेविएशन की वैल्यू हमारे यहाँ निकल के आ गई। तो अब हमारे पास स्टैंडर्ड डेविएशन की वैल्यू बस हमको टी में पुट करना है। तो टी इज इक्वल टू हमारा क्या है, X minus mu upon S upon under root N. तो यहाँ पर हमारा जो एक्स नोट हमारा कितना यहाँ पर पूरा का पूरा निकल के आया था, ये हमने इसका निकाला था, वो हमारा कितना निकला था 97.2। तो 97.2 माइनस हमारा जो हाइपोथेटिकल मीन है हमको प्रूव करना वो कितना यहाँ दिया है, इन्होंने 100 दिया है। तो हम यहाँ पर लिख देंगे 100 अपॉन यह हमारा यहाँ पर एस कितना निकल के आया 14.273 और अंडर अपॉन में अंडर रूट हमारा कितना है, एन हमारा कितना है 10 है। तो चलो फिर इनको भी सॉल्व करते हैं, आप खुद भी इसको पूरा कैलकुलेट कर सकते हो अपने कैलकुलेटर में यूज़ करके। तो काफ़ी मेहनत मकसद करने के बाद जब इतना पूरा किया तो हमारा आंसर यहाँ पर निकलेगा minus zero point six two. अब आपको बताया कि जो हमारी ये चीज़ है, मतलब पूरा ये है, इसमें हमें माइनस प्लस से फ़र्क नहीं पड़ता। हम क्या करेंगे, यहाँ पर वो लगा देंगे जिससे हमारा ये पूरा क्या हो जाएगा, माइनस प्लस क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। तो हमारा क्या आ जाएगा, zero point six two answer आ जाएगा। तो अब हमको देखना है कि ये जो हमारी वैल्यू है वो इससे कम है या फिर ज़्यादा है। तो हमारी क्या है, यहाँ पर जो हमने डिग्री ऑफ लिया है वो हमने लिया है zero point zero five, sorry यहाँ पर लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस, और जो हमारा डिग्री ऑफ वो है वो हमारा कितना आएगा एन माइनस वन, यानी कि N minus one is equal to ten minus one, यानी कि टेन हमारा वो सैंपल पूरा ऑब्जर्वेशन है तो नाइन आ जाएगा। तो टी की value zero point zero five at the degree of level nine. तो टी की वैल्यू 0.05 यानी कि 5% से लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस पे जब हमारा डिग्री ऑफ फ्रीडम नौ हो तब हमारी आती है 2.262 टू टेल टेस्ट के लिए। और मैंने पहले ही बोला कि यहाँ पर गाइस not equal to, तो यहाँ पर टू टेल लग गया। ये चीज़ मैं आपको पहले ही बताता, अगर यहाँ बोलता कि कितनी उम्मीद है कि हमारा मीन जो है सौ से कम आता तो ऐसे हो जाता, कितनी उम्मीद है कि सौ से ज़्यादा आता तो ऐसा हो जाता। लेकिन उन्होंने क्या बोला कि सौ के बराबर ना आए, अल्टरनेट हमारा ये है, तो भाई इसमें हम क्या करेंगे टू टेल लेंगे, तो हमारी ये वैल्यू थी। अब यहाँ पर अगर हम देखें तो जीरो पॉइंट सिक्स टू जो हमारा है वो क्या है, टेबल फॉर्म से क्या है, छोटी है। तो जब हमारी छोटी वैल्यू होगी तो वो हमारी क्या हो जाएगी, एक्सेप्ट हो जाएगी। तो अब यहाँ बोला जाए तो हमारे जो नल हाइपोथेसिस है वो हमारी क्या हो चुकी है, एक्सेप्ट हो चुकी है। तो ये हमारा पहला जो टर्म यहाँ तक है वो हमारा यहाँ पर क्या हो सकता है कि भाई हमारे यहाँ पर क्या हो रखी है, एक्सेप्ट हो रखी है। अब इन्हें क्या चाहिए, एक और एक्स्ट्रा चीज़, इन्हें ये तो पता चलेगी एक्सेप्ट हो चुकी है, लेकिन इन्हें चाहिए कि रीजनेबल रेंज क्या हो सकती है, भाई कितना क्या कैसे चाहिए। तो इस रीजनेबल रेंज के लिए हम बनाते हैं लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस। अब लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस जो मैंने आपको पहले बताया था वो क्या होता है, वो हमारी दो तीन चीज़ों के लिए होता है। एक हमारा होता है नाइन्टी फाइव परसेंट के लिए, यानी कि जब हमारा क्या है नाइन्टी फाइव परसेंट कॉन्फिडेंस हो गया तो बचा हुआ फाइव परसेंट क्या हो जाएगा, लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस हो जाएगा, L O C level of significance हो जाएगा। सेकंड हमारा बनता है नाइन्टी नाइन परसेंट के लिए बनता है, जब हमारा केवल one percent level of significance लेते हैं तो नाइन्टी नाइन परसेंट कॉन्फिडेंस। हमको क्या है, हमने फाइव परसेंट लिया लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस, तो हम यहाँ पर नाइन्टी फाइव परसेंट क्या लेंगे, कॉन्फिडेंस लेवल। और इसके लिए हमारा क्या होगा, यहाँ पर वैल्यू जो हमारा एक्स यानी कि जो मीन है प्लस और नेगेटिव, यहाँ पर जो हमारी टी की वैल्यू जितने हमने ली तो 0.05 क्योंकि 5 परसेंट की वो, और यहाँ पर हमारा आता है स्टैंडर्ड एरर ऑफ मीन। तो ये फॉर्मूला आप याद कर लो, जब भी आपको पूरे कोई भी रेंज कैसी बनानी हो ये फॉर्मूला आप याद कर लो। तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पर वैल्यूज़ को पुट करना है। तो जो हमारा एक्स मीन हमने निकाला था वो हमने कितना निकाला था, 97.2 निकाला था, वो 97.2 हम यहाँ लिख देंगे। एक बार प्लस करना है 97.2, एक बार माइनस करना है। टी की वैल्यू जो हमने ये पूरी निकाली वो हमारी कितनी आई थी यहाँ पर 2.263, जो हमने टेबल से निकाली, तो हमने कोई इसमें मेहनत मकसद नहीं की, बस टेबल में ढूंढना होता है। तो 2.262 हो गया।
अब यहाँ पर स्टैंडर्ड एरर ऑफ मीन कितना निकल के आया, तो इंटू करें यहाँ पर स्टैंडर्ड एरर मीन जो हमारा कंप्लीट। अब स्टैंडर्ड एरर मीन क्या होता है, तो जो नीचे वाला ये होता है इसी को हम क्या बोलते हैं, स्टैंडर्ड एरर ऑफ मीन बोलते हैं। तो ये हमारा कितना था, fourteen point two three upon hundred, तो इसकी पूरी वैल्यू हमारी कितनी निकल के आई थी, four point five one six. तो बस हमको करना है four point five one six into four point five one six. तो एक एक बार हम क्या करेंगे, ऊपर को सॉल्व कर लेंगे, एक बार नीचे को सॉल्व कर लेंगे। तो बस उठाओ अपना कैलकुलेटर और लगाओ इस पर नंबर। तो जब हमने ऊपर वाला सॉल्व किया हमारा आंसर है 107.4, नीचे वाला क्या आया 86.98। तो अगर हम बोलें कि जो हमारा क्वेश्चन है इसके अकॉर्डिंग अगर हमको एक रीजनेबल रेंज चाहिए जिसमें हमारा जो आईक्यू लेवल है उनका मीन जो है सैंपल का वो एग्जिस्ट करता है, तो हमारी यहाँ पर रेंज बनती है 86.98 से लेके 107.4, यानी कि इतने बीच में हमारा क्या है रेंज वेरी करता है जो आपको दिख रहा होगा। तो एक मीन का इनको एक रीजनेबल रेंज मिल गया, यानी कि जो रेंज मीन हो गया वो हमारा इसके बीच में ही पड़ेगा 10 के 10 बच्चों का, कहीं भी इधर उधर नहीं जाने वाला। तो इस तरह हम यहाँ पर इस लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस से अपना निकाल सकते हैं। लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस किस पे लेना है, हमने लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस जितना लिया, हमने 5% लिया तो 95% हो जाएगा, मतलब बचा हुआ, क्योंकि टोटल हमारा क्या होता है ये पूरा मतलब 100 होगा, 100% होता है तो भाई बचा हुआ हो जाएगा। तो इसके लिए हमारा यहाँ पर ये होगा, टी की वैल्यू बस बदल जाएगी इससे, अगर 99 होता तो 1% हो जाएगा, तो यहाँ 0.01 कहा जाता है। तो बस इतना सा फर्क यहाँ पे पड़ता है, ठीक है। बाकी स्टैंडर्ड मीन जो हमने निकाल लिया यहाँ पर, जो नीचे वाला ये पार्ट होता है पूरे इसमें टी वाले में आप फॉर्मूला देखोगे तो आपको पता लग जाएगा। तो ये वाला हमारा क्या होता है स्टैंडर्ड एरर ऑफ मीन, ये जो नीचे चीज़ है एस अपॉन अंडर रूट एन, यही हमारा क्या होता है स्टैंडर्ड एरर ऑफ मीन होता है। तो इसी की वैल्यू यहाँ पुट करनी है आपको इस जगह पे, यहाँ पे, और इधर आपका जो एक्स मीन आपने निकाला सैंपल का वो करना है। तो I hope आपको ये पूरा क्वेश्चन समझ आ गया होगा, मैंने आपको खुद से ही सारा करवा दिया है। बाकी एक क्वेश्चन मैं यहाँ पे, चलो इसी को एक बार आप फिर से कर लेना क्योंकि फेयर में ये मिला हुआ नहीं है, वही आपके लिए बहुत हो जाएगा। तो अगर कायदे में देखा जाए तो स्टूडेंट t test आपका डन हो चुका है। अब ये उसके सब पार्ट्स आते हैं unpaired पेयर्ड, इनके बारे में थोड़ी बहुत कहानी समझ लेते हैं कैसे क्या है। तो सेकंड हमारा आता है unpaired t test या pooled t test. तो इसमें क्या होता है कि हम यहाँ पर दो इंडिपेंडेंट जो हमारे सैंपल्स होते हैं उनको कंपेयर करते हैं मीन वगैरह में कैसे क्या है। तो इसको इंडिपेंडेंट t test नाम से भी जानते हैं कई जगह पे। अब इसका फॉर्मूला आप बस याद कर लो, T is equal to X one का mean minus X two mean upon S into ये। अब ये एक्चुअल में है क्या, तो ये फॉर्मूला बना कहाँ से, तो ये हमारा इससे बना है T is equal to X का मीन माइनस एक्स टू का मीन, क्योंकि यहाँ पर दो संख्या और नीचे हमारा स्टैंडर्ड एरर हो गया। तो जो स्टैंडर्ड एरर है उसी का फॉर्मूला ये है हमारा, यहाँ पर एस अपॉन यहाँ पे अंडर रूट ये एन की जगह हमारा एन वन एन टू, क्योंकि दो मीन दो हमारे यहाँ पर फॉर्मूले हैं N one plus N two. तो इसी को पूरा बना के इस तरह का फॉर्मूला हमारा जनरेट हुआ है। तो कुछ भी अलग नहीं है, आप सोचो कुछ अलग आया, कुछ अलग नहीं है। जो हमारा पहले वाला फॉर्मूला था बस उसी जगह यहाँ पर आ गया है। पहले हमारा दो, एक मीन इधर होता था एस, इधर हाइपोथेटिकल मीन होता था, लेकिन यहाँ पर क्या है दो हमारे पास सैंपल है, तो इसलिए यहाँ पर एक्स वन और एक्स टू कर दिए गए हैं। तो कुछ नहीं भाई सेम चीज़ है यहाँ पर। अब यहाँ पर जो हमारा एस स्टैंडर्ड डेविएशन कैसे निकालना है वो थोड़ा सा टफ यहाँ पर, तो वो देख लो क्या है यहाँ पर। S is equal to sum of X, वही सेम है, वहाँ पर हमारा एक का था, यहाँ दो का कंबाइन कर दिया। तो X one minus X one mean square, पहले हम देखा जाए तो केवल इतना हमारा हो जाता था उस चीज़ का जो सिंगल, लेकिन यहाँ पर दो हमारे कंबाइंड हो रहे हैं, दो सैंपल है हमारे, तो ये पूरा हमारा इस तरह का हो जाएगा।
और बस इसका अगर दो का गिवन हो तो ये हो जाएगा। मतलब कुछ नहीं, कहानी वही सेम है और डिग्री ऑफ़ फ्रीडम भी थोड़ी सी यहाँ बदल जाएगी N one plus N two minus two हो जाएगी। तो ये पूरी कहानी है पेयर्ड की। क्वेश्चन एक समझ लेते हैं, आपको सारी कहानी समझ आ जाएगी। तो मान लो यहाँ पर क्या है, टू इंडिपेंडेंट सैंपल दिए हैं, जिसमें मतलब एक आठ है, एक सात है, और इन दोनों का आपस में कोई रिश्ता नहीं है। तो अब हमको ये पता लगाना है कि is the difference between the mean of sample significant, क्या इनका जो मीन का सैंपल सिग्निफिकेंट है वो है या नहीं है। एक बात मैं बता दूं, कहीं भी आपकी सैंपल यहाँ पर मतलब दो सैंपलों की बात होगी, वहाँ पर आपको हमेशा नो लेना है, नन हाइपोथेसिस। अब लोग सोचेंगे क्या कैसे लें, तो यहाँ पर लिखा है कि is the difference between the means of sample significant, क्या ये सैंपल हमारे हैं ये आपस में सिग्निफिकेंट होंगे। तो यहाँ पर आपको नल हाइपोथेसिस नहीं कि ये these are no difference between two sample, यानी कि इन जो हमारे दो सैंपल है इनमें कोई भी डिफरेंस नहीं होगा। आपको ये नल हाइपोथेसिस लेना, कहीं भी आप लोगे कि ये आर क्या होंगे, ये सिग्निफिकेंट हमारे नहीं होंगे, या इनमें हमारे क्या होगा, दोनों कोई डिफरेंस नहीं होगा, सॉरी। यानी कि इन्होंने बोला कि जो हमारा सैंपल सिग्निफिकेंट है, यानी कि वो हमारे क्या होंगे, इक्वल हो सकते हैं, कि उनमें डिफरेंस होगा। तो यहाँ हमने क्या ले लिया कि कोई डिफरेंस नहीं होगा, हमने नल हाइपोथेसिस ले ली, जो हम प्रूव करने जा रहे हैं कि भाई हमारा जो दोनों सैंपल है इनका जो मीन होगा उनमें कोई भी डिफरेंस नहीं होगा, दोनों के दोनों सेम होंगे। तो जस्ट हमने एक हाइपोथेसिस ले ली। अब स्टैंडर्ड डेविएशन हमको फाइंड आउट करना है, तो अब कैसे करना है वो आप यहाँ पर सीख लो। तो इसको हम ले लेंगे एक्स वन, इसको ले लेंगे एक्स टू। तो हमने यहाँ एक्स वन की वैल्यू लिख दी, एक्स टू की वैल्यू लिख दी। अब यहाँ पर सबसे पहले आपको क्या करना है, एक्स वन का मीन निकालना है, then आपको एक्स टू का मीन निकालना है। दोनों की वैल्यू आप यहाँ लिख दोगे X one minus X two, X two minus X two, दोनों के मीन यहाँ निकाल दिए। अब जो काम आप मतलब जो जो काम आप पहले सिंपल वाले में एक के लिए कर रहे थे वो वो काम अब यहाँ पर आपको दो के लिए करना है। एक्स वन मतलब देखोगे तो एक्स वन का ये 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 तीन चीज़ें आपने अलग बनाई, एक्स टू की ये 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 तीनों चीज़ें आपने अलग बनाई, एक्स माइनस वन का ये होल स्क्वायर, फिर इसका स्क्वायर निकाला आपने, पूरी चीज़ें बनाई। बस फॉर्मूले में आपको कंबाइन कर देनी है। अब गिवन में हमारा क्या है, एन वन हमारा एट है, एन टू सेवन है, एन वन एट है, एन टू सेवन है। एक्स इसका पहले का मीन निकाला ट्वेल्व, दूसरे का निकाला टेन, फिर हमने यहाँ पर एक्स माइनस ये कर दिया, मतलब सारी वैल्यू हमने निकाल दी। बस फॉर्मूले में वैल्यू पुट कर दो, sum of X minus X one का ये पूरे फॉर्मूले में पुट करोगे, आपका आंसर यहाँ पे पूरा निकल के आ जाएगा वन पॉइंट एट। अब आपको चाहिए यहाँ पर जनरल वैल्यू, तो जनरल वैल्यू के लिए हम क्या करेंगे यहाँ पर आ, सबसे पहले ये हमारा क्या स्टैंडर्ड डेविएशन निकल आया, ठीक है। आप क्वेश्चन एक बार पढ़ लेना, ये नोट्स भी मैं अपलोड कर दूंगा, सेकंड यूनिट कंप्लीट होने वाली, कंप्लीट यूनिट अपलोड हो जाएगी। Then T की वैल्यू हमारी जो मैंने फॉर्मूला आपको पहले लिखवाया था सबसे पहले वही फॉर्मूला यहाँ पर आपको उठा लेना है। ये पूरा फॉर्मूला पुट करोगे यहाँ पर टी की वैल्यू आपके सामने 2.146 निकल आएगी। जो हमने पहले स्टैंडर्ड डेविएशन निकाला था वो फॉर्मूला हम यहाँ पर क्या कर देंगे, इसकी वैल्यू यहाँ पुट कर दी हमने जो पहले निकाली। अब डिग्री ऑफ फ्रीडम हमारे यहाँ पर इस तरह निकलेगी, N one plus N two minus two, क्योंकि भाई ये हमारा क्या है कंबाइंड है, तो इस तरह निकालेंगे, eight plus seven minus two करेंगे थर्टीन। अब लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस हमने यहाँ पर लिया जीरो पॉइंट जीरो फाइव। अब वैल्यू ऑफ टी निकालेंगे at zero point zero five level of significance और थर्टीन डिग्री ऑफ फ्रीडम जो हमारे यहाँ थे, तो हमारी वैल्यू है टू पॉइंट वन सिक्स। अब जो हमारी टू पॉइंट वन फोर six है वो हमारी इससे कम होनी चाहिए, तो हमारी इससे कम है, यानी कि हमारी जो कैलकुलेटेड वैल्यू वो कम है, तो हमारी जो नल हाइपोथेसिस वो एक्सेप्ट हो जाएगा, और नहीं होती तो एक्सेप्ट नहीं होता। तो भैया यानी कि इसका मतलब क्या है कि जो हमारे दोनों सैंपल हैं इन सैंपलों में कोई भी डिफरेंस नहीं है, दोनों सैंपल हमारे बराबर हैं। तो यही हमारा क्या है पूरा हमने निकाला। इसी तरह का ये सेकंड क्वेश्चन है, ये आप पूरा देख लो, पढ़ भी नहीं रहा मैं, आप कमेंट्स में इसका आंसर लिख के बताना कैसे क्या होगा, आप देख लो, ठीक है। तो ये हो गया।
अब यहाँ हमारा थर्ड जो पार्ट होता है वो आता है Paired t test. Unpaired में दोनों मतलब दो लोग थे। अब unpaired और पेयर्ड का मतलब क्या है? Unpaired में क्या है कि ये और ये दोनों है, लेकिन इनमें कोई रिश्ता नहीं है, ये क्या है इंडिपेंडेंट। लेकिन पेयर्ड में क्या है भाई, ये क्या है आपस में कपल चल रहे हैं। अब वही है, दो लड़का मान लो कोई लड़का लड़की चल रहे हैं, लेकिन उनमें कोई रिश्ता नहीं है, रैंडमली इधर उधर चले जा रहे हैं, आप उनका बीच का रिश्ता निकालने लग गए, तो वो हमारा unpaired है। लेकिन ये कपल्स हैं, कोई या गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड होंगे या पत्नी पत्नी, कोई भी मतलब एक रिश्ता है, पेयर्ड है, तो आप इनका निकालें, तो वो हमारा होता है Paired t test. तो Paired t test में एक्चुअल में हम क्या कर रहे हैं, कोई रिलेटेड जो ग्रुप होते हैं उनको कंपेयर करते हैं मीन ऑफ कैसे। तो इसका फॉर्मूला हमारा सिंपल याद रखो, टी इज इक्वल टू, ये हमारा डी का मीन है, डी हमारा है मीन ऑफ डिफरेंस, याद रखना। तो ये डी अपॉन स्टैंडर्ड एरर। अब स्टैंडर्ड एरर ऑफ मीन हमारा कैसे निकाला जाता है, S upon under root N निकाला जाता है। अब यहाँ पर जो एस निकलेगा वो हमारा निकलेगा स्टैंडर्ड डेविएशन निकलेगा हमारा sum of D minus D mean का whole square upon N minus one, N minus one आ जाएगा। तो इसको आप याद रखना, जो हमारा पहले वाला था इसमें भी आपने देखा था कि हमारा जो एन यहाँ पर कंबाइंड था तो N one plus N two minus two आ गया था। तो ये एन माइनस वन और एन माइनस ये मतलब आएगा ही आएगा, इसको आप छोड़ नहीं सकते, डिग्री ऑफ फ्रीडम को आप नहीं छोड़ सकते। तो नीचे आपका डिग्री ऑफ फ्रीडम आएगा। तो ये सिंपल सा फॉर्मूला हमारा पेयर t test में। अब इसका क्वेश्चन एक सॉल्व करके देख लेते हैं, सारी कहानी आपके लिए ईजी हो जाएगी कैसे क्या करना है। तो इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग क्या है कि हमारे पास 12 पार्टिसिपेंट हैं, यानी कि 12 कैंडिडेट है हमारे पास, और उन्होंने यहाँ पर एक मतलब क्वालिटेटिव एनालिसिस का यहाँ पर टेस्ट वगैरह परफॉर्म किया है, कोर्स लिया है। तो यहाँ पर उनके क्या है मार्क्स एक तरह से लिखे हुए, मार्क्स को ही समझ सकते हो। तो अब यहाँ पर पता लगाना है कि भाई उन्होंने इंप्रूव किया या नहीं किया। तो यहाँ पर हमारे टोटल 12 लोग हैं, ये उनके बिफोर यानी कि पहले के नंबर है, ये उनके बाद के नंबर है, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या होगा, पहले से जब उनके बाद के नंबर आ गए तो कुछ तो इंप्रूवमेंट होना चाहिए। तो वही यहाँ पता लगाना है कि भाई इंप्रूवमेंट हुआ है या नहीं हुआ है। तो वही है कि suppose this twelve candidate as a sample from a population and test at five percent level of significance, हमको level of significance five percent लेना है। अब यहाँ पर है in case the course was useful in terms of presentation of that, तो कोर्स यूजफुल है कि नहीं है। अब यहाँ पर अगर आप एक चीज़ देखोगे तो इन्होंने यहाँ पर ये नहीं बोला कि वो भाई इक्वल है या नहीं है, उन्होंने बोला इंप्रूव हुआ है या नहीं हुआ है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो जो हमारा टू टेल टेस्ट है, हमेशा हम क्या बात कर रहे थे, ऐसे बात कर रहे थे, यहाँ पर मान लो ये मान लो हमारा क्या है कि इंप्रूव नहीं हुआ, ये हमारा क्या है इंप्रूव हुआ है, और हमारे यहाँ पर क्या है जो t test है। तो हम हमेशा करते थे कि इस नॉट इक्वल टू, तो हमारा इधर भी जा सकता था इधर भी, लेकिन इन्होंने बोला कि वो इंप्रूव हुआ है या नहीं, यानी कि वो सिर्फ इतना पूछ रहे हैं कि ये चीज़ हमारे ऊपर जा रही है या नहीं जा रही है। तो हमारा क्या है सिर्फ एक t test टेस्ट होगा, यानी कि ये हमारा क्या है वन टेल है, यानी कि केवल एक ही टेल होगी। तो उसके हिसाब से क्या हो जाता है, हमारी जो स्टैंडर्ड वैल्यू है वो हमारी बदल जाती है। तो बस इतना सा यहाँ पे फर्क है और कुछ नहीं है, ठीक है। बाकी कहानी सब कुछ सेम है, जैसा हो रहा था वैसे ही होगा। जो स्टैंडर्ड वैल्यू हमारी आती है टी की at a degree of degree freedom की, वो यहाँ पर बदल जाती है। तो यहाँ पर देखें कि it is a one tail test, एक टेल टेस्ट है, क्योंकि इसमें हम केवल इंक्रीज यानी कि इंप्रूव की बात कर रहे हैं, डिक्रीज की हम बात ही नहीं कर रहे हैं। लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस हमको फाइव परसेंट लेना है और जो डिग्री ऑफ फ्रीडम है वो हमारा कितना इलेवन है। तो यहाँ पर जो वैल्यू है वो हमारे आती है one point seven nine six आती है at a degree of freedom eleven और five percent significance for one tail test, यानी कि वन टेल के लिए। ये वैल्यू आपको वैसे किसी भी टेबल वगैरह में देखनी पड़ेगी। तो अगर मैं आपको एक जस्ट डेमो दिखाऊंगी कैसे देखोगे, तो ये हमारी t test की टेबल है।
अब हमारी कंडीशन देखो क्या थी, फाइव परसेंट सिग्निफिकेंस। तो five percent significance for one tail, one tail के लिए तो देखो वन टेल हमारा क्या है, ये है। अब वन टेल के लिए फाइव परसेंट मतलब जीरो पॉइंट जीरो फाइव की बात हो रही है, तो जीरो पॉइंट जीरो फाइव ये रही। अब जीरो पॉइंट जीरो फाइव है, अब डिग्री ऑफ फ्रीडम हमारे कितने हैं यहाँ पर, ट्वेल्व इलेवन है, एन माइनस वन मतलब इलेवन हो गई। तो अब यहाँ पर क्या है, इलेवन हमारी क्या है, ये हमारी नीचे डिग्री ऑफ फ्रीडम है, तो ये हमारी क्या है इलेवन ये जा रही है। अब इलेवन ये जा रही है और ये इलेवन हम जा रहे हैं, इधर जा रहे हैं, इधर जा रहे हैं, इधर, ये ये हमारी क्या है one point seven nine six है, क्योंकि जीरो पॉइंट जीरो फाइव के लिए one point seven nine six मैंने देखो क्या लिखा है, zero point one point seven nine six. तो बस सारी आपको यही मिलेगी, बस आपको ये टेबल पढ़ना आना चाहिए। वो मैंने आपको पहले ही बताया था जेड टेस्ट में, वही टेबल मैं यहाँ बता रहा हूँ कैसे आपको पढ़नी है। तो यहाँ पर आपको वैल्यू पता लग गई सारी। अब बस आपको क्या करना है, जो मैं आपको बता रहा हूँ आपको खुद सॉल्व करनी है, जितना आप प्रैक्टिस करोगे उतना आपके लिए अच्छा होगा। तो नल हाइपोथेसिस में हमने देखा कि भाई कोई इंप्रूवमेंट नहीं हुई है यहाँ पर, हमने ये जस्ट एज्यूम किया, क्यों मैंने आपसे बोला कि आपको नो चूज़ करना है पहले मोस्टली केस में। आप सीरियल नंबर ये रहा है, एक्स वन आपके लिए ये रहा, एक्स टू आपके लिए ये रहा। अब डी कैसे निकालना है, जस्ट इनका आ, मतलब वो करना है, डिफरेंस करना है। तो डिफरेंस आपको x minus x two minus x one, यानी कि आफ्टर से बिफोर, भाई तभी तो पता लगेगा कि बाद वाले से हम पहला घटाएंगे। तो डिफरेंस आपको करना है फिफ्टी थ्री माइनस फोर्टी थ्री इस तरह। तो ये आप खुद करोगे बैठ के सारा का सारा, और ये सारा खुद ही करो बैठ के, ये करोगे। उसके बाद यहाँ पर क्या है, डी निकाल लिया, डी की जो वैल्यू आएंगी, then इसका डी का आपको मीन निकालना है। और जब डी का मीन निकाल लोगे, then यहाँ पर जो आप डी माइनस डी मीन करोगे, जैसे आप एक्स माइनस एक्स मीन करते थे वो निकालना है, then इसका आप स्क्वायर कर दोगे। Then इसके बाद आप क्या क्या हो जाएगा, स्टैंडर्ड डेविएशन निकल आएगा, sum of D minus D mean का square upon N minus one. उसके बाद यहाँ जो भी वैल्यू आ जाएगी एस की, वो वैल्यू आपको यहाँ पे पुट कर देनी है। डी मीन आप यहाँ पर निकाल ही लोगे, और एन हमारा कितना है आपको पता चलेगा ट्वेल्व है, तो यहाँ पर ट्वेल्व अंडर रूट ट्वेल्व आपको यहाँ लिख देना है। तो जब आप सारी वैल्यू निकालोगे तो टी की वैल्यू आपको फाइंड आउट हो जाएगी। Then T की वैल्यू आपको कंपेयर करनी है कि इससे कम है या नहीं। अगर इससे कम होगी तो भाई पास हो जाएगा, इससे ज़्यादा होगी तो हमारा फेल हो जाएगा। तो इससे अगर मान लो पास हो गया तो मतलब हम कहेंगे कि हमारा सच में कोई इंप्रूवमेंट नहीं आई है। और अगर हमारे यहाँ नल हाइपोथेसिस रिजेक्ट हो गई तो हम बोलेंगे कि ये हमारा फेल हो जाएगा, तो हम कहेंगे भाई इंप्रूवमेंट तो आई है। तो बस इतना सा फर्क यहाँ पर होगा हमारा पास और फेल का। तो इसको आप खुद सॉल्व करो, then आप सारी कहानी लिखो और कमेंट्स में लिख के बताओ कि इसका आंसर आया कितना, जो हमारी टी की वैल्यू वो आई कितनी है इस वाले की, जो हमारा question number example number one है हमारे इसका unpaired वाले, सॉरी ये हमारा पेयर्ड वाले का। कमेंट्स में आप साथ में लिखते जाना कि आपने आंसर लिखा किसका है, पेयर्ड वाले का लिखा कि unpaired वाले का लिखा। तो यहाँ पर आपके सामने कितने क्वेश्चन हो गए हैं, एक आपके लिए पेयर्ड वाले का हो गया यहाँ पर, ये आपके लिए एक unpaired वाले का हो गया, एग्जाम्पल टू हो गया, और यहाँ पर आपके सामने ये सॉल्व करनी है आपको जो सिंपल वाला है वो वाला, ठीक है। तो I hope आपको सारी कहानी समझ आ गई होगी। आपके लिए स्टूडेंट t test थोड़ा सा मैंने बड़ा कर दिया, लेकिन आपको सारा एकदम ए टू जेड एकदम क्रिस्टल क्लियर हो गया होगा। तो अब आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताओ। तो ये वाला क्वेश्चन एग्जाम में मोस्टली हम आता ही आता है, इसलिए मैंने थोड़ा सा डिटेल्स में आपको अच्छे से कराया कि आपको सारी कहानी समझ आता है, प्रॉपर्टी सारा कुछ मैंने आपको करा दिया। बाकी क्वेश्चन अगर आपको लगाने हैं तो बुक वगैरह मिल जाएगा। तो बस मिलते हैं हम आपसे बहुत नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, take care and आप सभी लोग अपना अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों, जय हिंद दोस्तों। सभी क्वेश्चनों के आंसर कमेंट्स में लिख के बता देना, और जो प्रीवियस वीडियोस हैं उनको जाके जरूर देख लेना, सारा कनेक्टेड है। और नेक्स्ट वीडियो में हम अपने एनोवा और इसको खत्म करके अपने यूनिट सेकंड खत्म करेंगे। Thank you दोस्तों।